प्रेज़ द लॉर्ड. आप सबको जय मसीह की। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ एक बार फिर से कि परमेश्वर ने समय दिया, मौका दिया है कि उसके जीवित वचन के ऊपर मनन करें। आज एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा, बहुत महत्वपूर्ण संदेश, बहुत महत्वपूर्ण बात मैं आपके साथ करना चाहता हूँ और ये है आराधना के समय। जैसे आपने देख लिया होगा थंबनेल में कि फिल्मी गीत जो हैं वो आजकल आराधक जो हैं, जो नामवर आराधक हैं, मैं उनके नाम नहीं लूँगा यहाँ पर, सिर्फ इतना बताऊंगा कि वो लोग फिल्मी गीतों को प्रभु की आराधना के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं और बढ़ चढ़ के इंस्टाग्राम हो, फेसबुक हो, यूट्यूब हो, हर जगह फेमस होने के लिए या किसी भी कारणवश वो कर रहे हैं। लेकिन बहुत ज़रूरी है इस बात को जानना कि ये बात सही है या गलत है, वो सही कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं। फिल्मी गानों का प्रभु की आराधना में गाया जाना या फिल्मी गानों को प्रभु की आराधना के लिए यूज़ करना, इस्तेमाल करना, प्रयोग करना कहाँ तक सही है, इस विषय में बहुत ज़रूरी है ये जानना कि बाइबल इस विषय में क्या कहती है। और आराधना के विषय में बहुत महत्वपूर्ण बातें हैं जो मैं आज आपके साथ करना चाहता हूँ। मैं गुजारिश करता हूँ कि आप पूरा एपिसोड देखिए, पूरा वीडियो देखिए, क्योंकि बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो आज हम सीखेंगे, जानेंगे और बहुत ज़रूरी है आराधकों के लिए। मैं उन आराधकों को कहना चाहता हूँ जो अभी सीख रहे हैं या आ रहे हैं या कर रहे हैं आराधना प्रभु की चर्चेज़ में हर एक जगह, वो इन बातों को सीखें आज कि किस प्रकार से एक आराधक को होना चाहिए और प्रभु कैसी आराधना से प्रसन्न होता है। ठीक है, तो ध्यान से सुनिएगा, बने रहिए मेरे साथ। मैं आपका दोस्त पास्टर राज मैसी आपसे मुखातिब हूँ और आपने ट्यून किया है मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Brother Raj Massey. आपसे गुजारिश करता हूँ कि मेरे चैनल को Subscribe करें। यहाँ पर नीचे एक लाल रंग की पट्टी होगी, उस पर लिखा होगा Subscribe, आप उसे दबा दीजिए और Bell icon को दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे और मेरा नया वीडियो, अगला वीडियो आपको बिना व्यवधान के मिल सके। हालेलुया। और मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइए कि आपको मेरा प्रयास कैसा लग रहा है। हालेलुया। तो आज का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है कि क्या परमेश्वर की आराधना में हम फिल्मी गानों का प्रयोग कर सकते हैं। जो आजकल कर रहे हैं आराधक लोग, वो भी सीखें, वो भी मेरा वीडियो ज़रूर देखें, हो सकता है कि उनके काम आए। अपने एटीट्यूड को, अपने गर्व को एक तरफ रख के इस वीडियो को ज़रूर देखें ताकि जो बातें मैं आज बताना चाहता हूँ वो आप सबके काम आए। हालेलुया। तो हम देखते हैं एक वचन है बाइबल में जो बहुत ही फेमस है और वो है यूहन्ना चार अध्याय, है ना। यूहन्ना चार अध्याय और उसके तेईस पद में क्या लिखा है इसको देखते हैं पहले, उसके बाद में और भी कुछ बात इसके साथ जोड़ूंगा।
यहाँ लिखा है, परंतु वह समय आता है वरन अब भी है जिसमें सच्चे भक्त पिता का भजन आत्मा और सच्चाई से करेंगे, क्योंकि पिता अपने लिए ऐसे ही भजन करने वालों को ढूंढता है। आत्मा और सच्चाई, ये दो बातें यहाँ पर लिखी हैं, आत्मा और सच्चाई। जब हम फिल्मी गानों के द्वारा परमेश्वर की आराधना करेंगे तो वहाँ पर आत्मा कहाँ से आ गया, वहाँ सच्चाई कहाँ से आ गई? वहाँ तो झूठ है। आप चोरी किया हुआ एक, एक गीत है, फिल्मी गीत है, आप उसको चोरी कर रहे हैं और उसको परमेश्वर की आराधना के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ये तो गलत है, ये तो चोरी हो गई, है ना। यहाँ पर साफ रीति से लिखा है, आत्मा और सच्चाई से जो परमेश्वर की आराधना करता है परमेश्वर उसे ढूंढ रहा है। तो जब हम फिल्मी गाने गाएंगे तो परमेश्वर थोड़ी ढूंढेगा हमको, हम तो संसारिक हो गए फिर। हम पर फिल्मी गानों को परमेश्वर की आराधना में इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि वो एक बात ही अलग है। आगे चलकर हम इस विषय पर अच्छी तरह से बातचीत करेंगे। और दूसरी चीज़ मैं आपको बताऊं, यहाँ पर दो बातें लिखी है, आत्मा और सच्चाई। उसके बाद हम इब्रानियों की पत्री में देखते हैं बारह अध्याय में क्या लिखा है। इब्रानियों बारह अध्याय और उसके अट्ठाईस पद को। बहुत अच्छी बात है, यहाँ पर भी दो बातें यहाँ पर भी जोड़ी गई हैं बाइबल में आराधना के विषय में। यहाँ लिखा है, इस कारण हम इस राज्य को पाकर जो हिलने का नहीं, उस अनुग्रह अनुग्रह को हाथ से न जाने दें, जिसके द्वारा हम भक्ति और भय सहित परमेश्वर की आराधना कर सकते हैं, जिससे वो प्रसन्न होता है। भक्ति और भय, ये दो चीज़ें और जोड़ दी गई हैं बाइबल में से। पहले क्या था? आत्मा और सच्चाई, भक्ति और भय। ये चार बातें आराधकों में होनी बहुत ज़रूरी है। पहली बात क्या है कि जो आत्मा से और सच्चाई से उसकी आराधना करते हैं, और दूसरी बात भक्ति और भय के साथ, परमेश्वर का भय। जब फिल्मी गाने गा रहे होंगे तो हमारे अंदर क्या भय होगा परमेश्वर का? नहीं होगा। भक्ति और भय। पांचवी चीज़ और मैं आपको बताता हूँ, फिर पांचों को हम जोड़ेंगे एक साथ। भजन संहिता सौ अध्याय और उसका दूसरा पद, भजन संहिता सौ अध्याय और उसका दूसरा पद, यहाँ क्या लिखा है? यहाँ लिखा है, आनंद से यहोवा की आराधना करो, जय जयकार के साथ उसके सम्मुख आओ। आनंद के साथ, पांच बातें जुड़ गई हैं यहाँ पर। पहली बात क्या है? आत्मा। दूसरी बात सच्चाई, तीसरी बात भक्ति, चौथी बात भय, पांचवी बात क्या है? आनंद। तो ये पांचों चीज़ें मिलकर क्या बन जाती हैं? परमेश्वर की आराधना। तो हम मैं आपको बताना चाहता हूँ, फिल्मी गानों में ना तो आत्मा है, फिल्मी गानों में ना तो सच्चाई है, फिल्मी गानों में ना तो भक्ति है, फिल्मी गानों में ना तो भय है, फिल्मी गानों में ना तो आत्मिक आनंद है। सांसारिक आनंद हो सकता है लेकिन वो आत्मिक आनंद नहीं होता। ये पांच पॉइंट हैं आराधकों के लिए जो उनको मुट्ठी में भर लेने चाहिए। क्या क्या है? आत्मा, सच्चाई, भय और भक्ति, और पांचवा क्या है?
आनंद। दोबारा से बताता हूँ, आत्मा, सच्चाई, भक्ति, भय और आनंद, ये है मुट्ठी। ये पांचों बातें मिलकर हमें एक अच्छा आराधक बनाती हैं। और अच्छे आराधक के गुण हैं कि वो किसी के गीतों की चोरी नहीं करता, वो आलसी नहीं होता। जो फिल्मी गानों को आराधना में यूज़ कर रहे हैं वो आलसी लोग हैं। आगे चलकर मैं इसको खोल कर आपको बताऊंगा किस प्रकार से। हम देखते हैं आराधना को परमेश्वर ने बिल्कुल अलग रखा है, ना तो वो आत्मिक फलों में है और ना आत्मिक वरदानों में है। ठीक है, आत्मिक फल कौन से हैं, आइए जल्दी से देखेंगे। गलातियों की पुस्तक उसका पाँच अध्याय और उसका बाईस पद, यहाँ पर लिखा है कि पर आत्मा का फल प्रेम, मेल, धीरज, कृपा, भलाई, विश्वास, नम्रता और संयम है। ऐसे ऐसे कामों के विरोध में कोई भी व्यवस्था नहीं है। यहाँ पर तो आराधना का नाम ही नहीं है, है ना। ये आत्मिक फल नहीं है। दूसरी बात, ये आत्मिक वरदानों में भी नहीं है। आइए देखते हैं कहाँ पर लिखा है। पहला कुरिन्थियों देखेंगे, उसका बारह अध्याय और चार आयत से मैं पढ़ूंगा। यह लिखा है, वरदान तो कई प्रकार के हैं परंतु आत्मा एक ही है, और सेवा भी कई प्रकार की है परंतु प्रभु एक ही है, और प्रभावशाली कार्य कई प्रकार के हैं परंतु परमेश्वर एक ही है जो सब के सब में हर प्रकार का प्रभाव उत्पन्न करता है। किंतु सबके लाभ पहुंचाने के लिए हर एक को आत्मा का प्रकाश दिया जाता है, क्योंकि एक को आत्मा के द्वारा बुद्धि की बातें दी जाती हैं। अब ये वरदान शुरू हो गए, बुद्धि की बातें दी जाती हैं। दूसरे को उसी आत्मा के अनुसार ज्ञान की बातें दी जाती हैं, और किसी को उसी आत्मा के आत्मा से विश्वास, किसी को उसी एक आत्मा से चंगाई करने का वरदान दिया जाता है, और फिर किसी को सामर्थ्य के काम करने की शक्ति, किसी को भविष्यवाणी की, और किसी को आत्माओं की परख, और किसी को अनेक प्रकार की भाषा, और किसी को भाषाओं का अर्थ बताना। ये वरदान है, इसमें आराधना नहीं है, नहीं है आराधना इसमें। इसका एक अलग ही बात है आराधना की, वो मैं आगे चलकर आपको बताऊंगा। हमने देखा फलों में भी नहीं, आत्मिक फलों में भी आराधना नहीं है, आत्मिक वरदानों में भी आराधना नहीं है। फिर हम देखते हैं पांच प्रकार की जो मिनिस्ट्री वचन में बताई गई हैं, उसमें भी आराधना का नाम नहीं आता। इफिसियों चार अध्याय और उसका ग्यारह पद, इफिसियों चार अध्याय उसका ग्यारह पद यहाँ पर पढ़ेंगे क्या लिखा है। और उसने कितनों को भविष्यवक्ता नियुक्त करके, और कितनों को सुसमाचार सुनाने वाले नियुक्त करके, और कितनों को रखवाले नियुक्त करके, और उपदेशक नियुक्त करके दे दिया। इसमें भी आराधकों का नाम नहीं है, इसमें आराधना का नाम नहीं, आराधक का नाम नहीं है इसमें।
आइए आगे और बढ़ते हैं, वापस आएंगे पहला कुरिन्थियों बारह अध्याय में। पहला कुरिन्थियों बारह अध्याय के अट्ठाईस पद से अगर हम पढ़ें तो वहाँ पर चर्च बॉडी बताई गई है। चर्च बॉडी में जो लोग हैं, नौ प्रकार के लोग हैं जो चर्च बॉडी में होते हैं, उसमें सबका नाम लिखा गया है। यहाँ पर मैं आपको पढ़कर बता देता हूँ। और परमेश्वर ने कलीसिया में अलग-अलग व्यक्ति नियुक्त किए हैं, प्रथम प्रेरित, दूसरे भविष्यवक्ता, तीसरे शिक्षक, फिर सामर्थ्य के काम करने वाले, फिर चंगा करने वाले और उपकार करने वाले और प्रधान और नाना प्रकार की भाषा बोलने वाले। सब प्र-, क्या सब प्रेरित हैं? क्या सब भविष्यवक्ता हैं? क्या सब उपदेशक हैं? क्या सब सामर्थ्य के काम करने वाले हैं? क्या सबको चंगा करने का वरदान मिला है? क्या सब नाना प्रकार की भाषा बोलते हैं? क्या सबको भाषाओं का अर्थ बताना आता है? नहीं। नौ यहाँ पर, अ, बॉडी, चर्च बॉडी है, उसमें नौ लोगों के हैं नाम है, लेकिन आराधना, आराधक का तो नाम ही नहीं है। फिर क्यों परमेश्वर ने आराधना को अलग रखा है? क्यों इसको छोटा काम समझकर लोग कर रहे हैं? आराधना करना कोई छोटा काम नहीं है। आराधना का स्टेटस ही अलग है। आराधना एक अलग चीज़ है। उसके लिए हमें बहुत ज़रूरी है वचन की गहराई में जाना। ये नहीं कि हमें गिटार बजाना आ गया, कीबोर्ड बजाना आ गया, झांझ बजानी आ गई या हमें ढोलक बजानी आ गई तो हम एक अच्छे आराधक बन गए। हमने गाना शुरू कर दिया तो लोग, हम स्टेज पे खड़े हैं, लोग तालियां बजा रहे हैं, शोर कर रहे हैं, हाँ हाँ ही कर रहे हैं और हमें अप्रिशिएट कर रहे हैं, तो इसका मतलब क्या हम अच्छे आराधक हो गए? ऐसे तो फिल्मी लोग भी करते हैं, जो फिल्मों में, अ, स्टेज शो करते हैं उनके लिए भी बहुत भीड़ इकट्ठी होती है, उनको भी बहुत ही, अ, उत्साह दिया जाता है। तो फिर उनमें हमें क्या फ़र्क रह गया? आराधक जो है वो एक अलग चीज़ है। अगर हम परमेश्वर के आराधक हैं, मैं यहाँ पर एक चीज़ बताना चाहता हूँ आपको कि कहा जाता है बाइबल में, ऐसे अगर हम पढ़ते कि जो, अ, लूसीफर था, और वो लूसीफर जो है वो उसका काम था परमेश्वर की आराधना करना। लेकिन बाइबल में, इंग्लिश बाइबल में एक ही जगह नाम आया है लूसीफर, है ना, अ, वो, अ, यशायाह चौदह अध्याय में, लेकिन उसका नाम कुछ अलग है। वो ये, ये टॉपिक कुछ अलग है, उसके बारे में मैं फिर कभी एक वीडियो बनाऊंगा। लेकिन हम देखते हैं वो आराधक था और जब उसके अंदर घमंड आ गया तो परमेश्वर ने उसको हटा दिया। फिर किसको बनाया? मुझे और आपको बनाया। उत्पत्ति दो अध्याय सात पद में हम पढ़ते हैं कि परमेश्वर ने क्या किया, भूमि की मिट्टी से मनुष्य को रचा, आदम को रचा और उसे अपने जीवन का सांस फूंक दिया। उसके बाद हम पढ़ते हैं यशायाह तैंतालीस अध्याय और इसके इक्कीस पद में क्या लिखा है कि इस प्रजा को मैंने अपने लिए बनाया है ताकि ये मेरा गुणानुवाद करें। तो हम अगर फिल्मी गाने आराधना में गा रहे हैं तो हम फिर परमेश्वर का गुणानुवाद नहीं कर रहे, हम उनका गुणानुवाद कर रहे हैं जो फिल्मों में एक्टिंग करते हैं, जिन्होंने वो गीत लिखे हैं, जिन्होंने उस गीत में संगीत दिया है, जिन्होंने उस गीत को एक नाटक के तौर पर हमारे सामने पेश किया है। परमेश्वर तो सच्चा है, उसे सच्चाई से आराधना करने वालों की ज़रूरत है।
आराधना का रुतबा ही अलग है। आराधना एक अलग चीज़ है। आराधना वो काम है जिसे कलीसिया के छोटे बच्चे से लेकर एक बिशप तक कर सकता है। इसके लिए कोई अलग कैटेगरी परमेश्वर ने नहीं बनाई, ना तो उसे आत्मिक फलों में, ना आत्मिक वरदानों में, ना चर्च बॉडी में और ना पांच प्रकार की कलीसियाओं में, सॉरी मिनिस्ट्री में रखा गया है। ये इसका रुतबा अलग है। ये जो आराधना है, चर्च का छोटा बच्चा वो उससे लेकर चर्च के पास्टर, चर्च के बिशप तक आराधना कर सकते हैं। लेकिन कैसी आराधना? चोरी किए हुए गाने नहीं। मैं आगे चलकर आपको बताऊंगा कि किस प्रकार की आराधना परमेश्वर चाहता है। और वह हम देखते हैं कि वो लोग करते भी हैं, छोटे बच्चे से लेकर, आप YouTube देख लीजिए, छोटे छोटे बच्चे आज कितना काम कर रहे हैं प्रभु का, आराधना कर रहे हैं प्रभु की, ढोलक बजा बजा कर गाने गा रहे हैं, है ना। तो वो आराधना करते भी हैं। परमेश्वर की ओर से ये एक वरदान है, ये अलग वरदान है। परमेश्वर की ओर से ये अलग वरदान है। जैसे पानी, हवा, धूप, बारिश, ये परमेश्वर की ओर से वरदान है, इनको कोई मिटा नहीं सकता। वैसे ही आराधना है, जिसे हम संगीत भी कह सकते हैं, वैसे ही है। ये परमेश्वर की ओर से हमको मिला है, इसमें क्यों मिलावट करें हम? ना हम पानी में मिलावट कर सकते हैं, ना हवा में, ना धूप में, ना बारिश में। तो फिर ये आराधना जो परमेश्वर की ओर से हमें एक वरदान मिला है, हम उसमें कैसे मिलावट कर सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं कर सकते। परमेश्वर इसमें मिलावट नहीं चाहता। परमेश्वर क्या चाहता है ये ये देखते हैं पहले। हालेलुया। देखेंगे भजन संहिता 33 अध्याय, भजन संहिता 33 अध्याय और उसके तीसरे पद को पढ़ूंगा मैं, क्या लिखा है। हालेलुया। 33 अध्याय उसके 3 पद को पढ़ूंगा, ध्यान से सुनिएगा क्या चाहता है परमेश्वर आराधकों से। यहाँ लिखा है, उसके लिए नया गीत गाओ, जय जयकार के साथ भली भांति बजाओ। उसके लिए नया गीत गाओ। तो ये फिल्मी गाने हम गा रहे हैं, तो ये नया गीत कहाँ से हो गए? ये नए गीत नहीं है। लिखा है उसके लिए एक नया गीत गाओ। और ये सिर्फ यही नहीं लिखा, ये सिर्फ भजन संहिता 33 के 3 पद में ही नहीं लिखा, बहुत जगह लिखा है। आइए थोड़ा सा देख लेते हैं। 40 अध्याय निकाल लेंगे इसका, भजन संहिता 40 अध्याय और उसके तीसरे पद में हम देखेंगे, इसका भी तीसरा पद है और इसमें लिखा है, <clears throat> और उसने मुझे एक नया गीत सिखाया जो हमारे परमेश्वर की स्तुति का है। बहुतेरे यह देखकर डरेंगे और यहोवा पर भरोसा रखेंगे। ये नया गीत जब हम परमेश्वर के लिए गाएंगे, जब हम अपने हाथ से उन गानों को बनाएंगे जैसे हम बनाते आए थे, अब अचानक क्या हो गया, हम क्यों नहीं बना रहे, अब हम क्यों फिल्मी गानों पर आ गए। यहाँ लिखा है कि उसने मुझे एक नया गीत सिखाया जो हमारे परमेश्वर की स्तुति का है। बहुतेरे ये देखकर डरेंगे और यहोवा पर भरोसा रखेंगे। फिल्मी गाने हम गाएंगे तो लोग डरेंगे क्या?
वो तो नाचेंगे, उस पर हंसेंगे, डांस करेंगे, हैं, उनको तो मज़ा आएगा, तालियां बजाएंगे, डरेंगे नहीं। नया गीत जब हम आराधना का गाएंगे तब लोगों के अंदर भय आएगा। हालेलुया। आइए और आगे चलेंगे। 96 भजन संहिता 96 और उसका हम पढ़ेंगे, सॉरी 98 और उसका पहला पद। भजन संहिता 98 और उसका पहला पद मैं आपको पढ़कर बता दूं। यहाँ पर इस प्रकार से लिखा है, 98, यहोवा के लिए एक नया गीत गाओ क्योंकि उसने आश्चर्यक्रम किया है। हालेलुया। जब परमेश्वर हमारे जीवन में आश्चर्यक्रम करता है, जब हमें बीमारियों से छुटकारा दे देता है, हमें मृत्यु से बचा लेता है, तब क्या हम फिल्मी गानों से उसकी तारीफ़ करें, फिल्मी गाने गाकर उसकी तारीफ़ करें? ये तो गलत है ना। हमें तो नया गीत उसके लिए पेश करना चाहिए, प्रभु तूने मुझे बचा दिया। हमें नया गीत गाना है परमेश्वर के लिए। हालेलुया। और तो आइए देखते हैं हम भजन संहिता 96 और उसका पहला वचन, पहला पद, उसमें लिखा है, यहोवा के लिए एक नया गीत गाओ, हे सारी पृथ्वी के लोगों यहोवा के लिए गाओ। हे सारी पृथ्वी के लोगों यहोवा के लिए गाओ। नया गीत गाने के लिए कहा गया है। और भी वचन है बाइबल में, दो वचन और जल्दी से पढ़ देता हूँ मैं। भजन संहिता में यह है 144, भजन संहिता 144 अध्याय और उसके नौवें पद में लिखा है, यहाँ पर क्या लिखा है देखिए, यहाँ लिखा है, हे परमेश्वर मैं तेरी स्तुति का नया गीत गाऊंगा, मैं 10 तार वाली सारंगी बजा कर तेरा भजन गाऊंगा। नया गीत गा, गाना हमें बहुत ज़रूरी है। ये होता है हमें। वचन कह रहा है नया गीत गाओ। क्यों पुराने गानों को निकाल निकाल कर फिल्मी गानों को जो चोरी कर करके हम परमेश्वर की उसमें हम बड़ाई कर रहे हैं? इसमें परमेश्वर की बड़ाई नहीं है, ये तो हम झूठी बड़ाई कर रहे हैं परमेश्वर की। ये मूर्खों के गीत हैं। सभोपदेशक में लिखा है कि ये मूर्खों के गीत हैं। उसका अर्थ दूसरा भी है, लेकिन मैं उसको इसी तरह से लेता हूँ कि ये मूर्खों के गीत हैं। जो फिल्मी गाने हैं ये मूर्खों के गीत हैं। हालेलुया। और हम देखेंगे भजन संहिता 149 के पहले पद में भी इसी प्रकार से लिखा है, यह की स्तुति करो, यहोवा के लिए नया गीत गाओ, भक्तों की सभा में उसकी स्तुति गाओ। तो क्या भक्तों की सभा में हम फिल्मी गाने गा गा कर परमेश्वर की आराधना करेंगे? नहीं। फिल्मी गीतों में वो तासीर नहीं होती, उन्हें हम आराधना के लिए नहीं गा सकते।
क्यों? क्यों नहीं गा सकते? इसका अर्थ है कि हम आलसी हो गए हैं, हम खुद गाने नहीं बना रहे, बने बनाए गाने चुरा रहे हैं और उनमें यीशु जोड़कर हम क्या कर रहे हैं, परमेश्वर की आराधना कर रहे हैं। ये गलत है। परमेश्वर इससे खुश थोड़ी होगा। परमेश्वर को कैसे आराधक चाहिए? जो सच्चाई से, आत्मा से, भक्ति से, भय के साथ, आनंद के साथ उसकी आराधना करें। तो इन फिल्मी गानों में कहाँ है सच्चाई, कहाँ है आत्मा, कहाँ है भय, और कहाँ है भक्ति, और कहाँ है आनंद? नहीं है। जब फिल्मी गाने चल रहे होते हैं तो हमारे दिमाग में क्या होता है, उन हीरो हीरोइन की तस्वीरें आती है जो वो उसको गा रहे होते हैं, उन लोगों की, चाहे वो हीरो हीरोइन हो, चाहे कैरेक्टर आर्टिस्ट हो, कोई भी हो, जो भी गीत गा रहे हैं वो, वो हमारे दिमाग में उनकी तस्वीर बनेगी एकदम से और हम उन्हीं को देखेंगे। तो परमेश्वर की आराधना नहीं है ये, ये गलत है। और एक नया गीत बनाना हमारे बस की नहीं है, इसलिए हम क्या करते हैं, हम फिल्मी गानों को लेकर परमेश्वर की आराधना करते हैं। यिर्मयाह 48 अध्याय और उसके 10 पद में देखें क्या लिखा है। यिर्मयाह 48 अध्याय और उसका 10 पद, 10 आयत, यहाँ लिखा है, श्रापित है वो जो यहोवा का काम आलस्य से करता है और वह भी जो अपनी तलवार को लहू बहाने से रोक रखता है। श्रापित हो जाते हैं हम जब फिल्मी गानों से परमेश्वर की आराधना करते हैं। वो हमारे आलस को दर्शाता है। हमसे नहीं बन रहा गाना, क्या क्या हम लिख नहीं सकते? हमें लिखना चाहिए नया गाना। एक संगीत एक ऐसी चीज़ है जिसमें किसी चोरी की ज़रूरत ही नहीं है। नए गीत बनते हैं। देखिए फिल्मी गाने होते हैं, धार्मिक गीत होते हैं, गज़ल होती हैं, कव्वालियाँ होती हैं, इनके अलग-अलग तर्ज होती हैं, अलग-अलग इनके लिरिक्स होते हैं। कोई चोरी नहीं चलेगी इसमें। यहाँ पर हम इतना, संगीत तो पानी की तरह है, हवा की तरह है, वो परमेश्वर ने हमें गिफ्ट दिया फ्री में। हम जितना मर्जी उसको यूज़ कर सकते हैं, नए गीत बना सकते हैं, उसमें हम लिख सकते हैं कुछ भी परमेश्वर की तारीफ के लिए। तो क्यों, क्या हम आलसी हो गए, हम नहीं लिख सकते क्या? मैं खुद बताता हूँ, मैंने खुद 55 गीत लिखे हैं प्रभु के लिए। और भी परमेश्वर जैसे बताता है मैं लिखता चला जाता हूँ और परमेश्वर उसका तर्ज भी मुझे बताता है। वो किसी फिल्मी गीत से नहीं होती। हाँ, पहले शुरू में मैं फिल्मी गीतों पर, फिल्मी गीतों की तर्ज पर गाने बनाता था, लेकिन वो मुझे, मुझे भी पसंद नहीं आते थे। फिर मैं उन्हें, मैंने उनको हटा ही दिया। मैंने अपनी लिस्ट में से, अपनी कॉपी में से उनको हटा दिया। अब नए गीत हैं जिनकी तर्ज परमेश्वर ने मुझे दी है। तो परमेश्वर आलसियों से प्रसन्न नहीं होता। ये आलस है हमारा। अगर हम नए गीत नहीं बना पा रहे तो छोड़ दें। हाँ, एक बात है कि अगर आप फिल्मी गाने गाना चाहते हैं तो आप इसको अपना प्रोफेशनल बना लीजिए, अपने एक जॉब कर लीजिए, उसमें जाइए और उससे पैसा कमाइए ताकि वो परमेश्वर के राज्य के काम आए। इसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन उसे परमेश्वर के काम से मत जोड़िए। आप फिल्मी गीत गाइए, उसे अपना प्रोफेशन बना लीजिए, उसका पैसा लीजिए गाने का और अपनी जीविका चलाइए। उसे आराधना के साथ जोड़ने, जोड़ना अच्छा नहीं है, क्योंकि ये तो आपकी जॉब हो गई, आप काम कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, उसका आपको पैसा मिलेगा, उसका मेहनताना आपको मिलना चाहिए अगर आप कर रहे हैं तो। लेकिन उसे आराधना में जोड़ेंगे तो ये बात गलत साबित हो जाएगी। होता क्या कि फिल्मी गीतों की सिचुएशन बनाई जाती है और इस पर गीतकार को बताया जाता है कि इस प्रकार से सिचुएशन है और उसी पर आपको गीत लिखना है। तो गीतकार क्या करते हैं, उसी सिचुएशन पे गीत लिखते हैं कि लड़की रूठ गई तो लड़का बना रहा है, लड़का रूठ गया तो लड़की बना रही है, या घर में कोई प्रॉब्लम है तो इस प्रकार का गीत है, है ना, सोशल गीत जिसे कहते हैं। तो इस तरह के गीत लिखे जाते हैं जो वहाँ पर लेखक बना के लिखते हैं और फिर वो किसके पास ले जाते हैं, संगीतकार के पास। फिर संगीतकार उसका संगीत बनाते हैं, फिर वो आगे चलते हैं गाने। तो इसमें परमेश्वर कहाँ पर है, इसमें आत्मा कहाँ है, सच्चाई कहाँ है, भय कहाँ है, भक्ति कहाँ है, आनंद कहाँ है, आत्मिक आनंद कहाँ पर है? इनमें कुछ भी नहीं है। ये सिर्फ दिखावा है, एक छल है, एक धोखा है, एक कहानी है, कथा है, उसके ऊपर बनाए जा रहे हैं। इसमें सच्चाई नहीं है। सच्चा तो प्रभु है हमारा, हमारा प्रभु सत्य है। यीशु मसीह ने कहा यूहन्ना 14:6 में कि मार्ग सत्य और जीवन मैं हूँ। तो हम सच्चे प्रभु को झूठी चीज़ें चढ़ाएं? नहीं, ये गलत कर रहे हैं। जो भी कर रहे हैं आप लोग गलत कर रहे हैं। आप चाहे कमेंट्स में मुझे कुछ भी कहें, मुझे परवाह नहीं है, लेकिन सच्चाई यही है कि फिल्मी गानों को प्रभु की आराधना के लिए यूज़ करना हंड्रेड परसेंट गलत है, हंड्रेड परसेंट गलत है। हम देखते हैं कि जब हम इन फिल्मी गीतों को आराधना में सुनेंगे तो हमारी सोच में क्या जाएगा। हम फिल्मी गानों को देखते हैं टीवी पर, व्हाट्सएप पर, यूट्यूब पर, तो वो जो सिचुएशन चल रही होती है, जो, जो किरदार हैं, वो जब उसको फिल्मांकन होता है उसका, तो वो हमारे दिमाग में, हमारी सोच में आ जाता है। तो उसमें सच्चाई कहाँ से आ गई? उसमें सच्चाई नहीं है। हालेलुया। तो कहने का मतलब यह है कि हम इस बात पर सोचें, एक नया गीत परमेश्वर के लिए बनाएं और परमेश्वर को अर्पित कर दें। हालेलुया। फिल्मी गानों को परमेश्वर की महिमा के लिए यूज़ ना करें, क्योंकि वो व्यर्थ मेहनत है, उसका कोई प्रतिफल नहीं मिलेगा, उसका कोई भी रिगार्ड आपको नहीं मिलेगा, आप उन्नति नहीं कर सकते, आत्मिक उन्नति नहीं कर सकते, आप पीछे रह जाएंगे। इसलिए बहुत ज़रूरी है, अगर आप बहुत ऊंचाई पर पहुंच चुके हैं, ऐसा ना हो कि परमेश्वर आपको वहाँ से गिरा दे। आप संभल जाइए और परमेश्वर के लिए नए गीत लिखिए, नए गीत, क्योंकि स्वर्ग में फिल्मी गाने नहीं गाए जाएंगे, वहाँ पर नए गीत गाए जाएंगे। आइए अंत में उस वचन को देखकर मैं समाप्त करूंगा। प्रकाशित वाक्य निकाल लीजिए, चौथे अध्याय और उसका तीन पद।
यहाँ इस प्रकार से लिखा है, और वे सिंहासन के सामने और चारों प्राणियों और प्राचीनों के सामने मानो यह नया गीत गा रहे थे, और उन एक लाख चवालीस हजार जनों को छोड़ जो पृथ्वी पर से मोल लिए गए थे, कोई यह गीत नहीं सीख सकता था। वो नया गीत स्वर्ग में गाया जाएगा। तो नया गीत परमेश्वर के लिए बनाएं, फिल्मी गानों का पीछा करना छोड़ दें। हाँ, अगर आप वहाँ से पैसा कमाना चाहते हैं तो गाएं, लेकिन मैं आपको बता दूं, एक प्रभु के दास हैं विजय बेनेडिक्ट, जो फिल्मों में गाना गाते थे, लेकिन उन्होंने प्रभु के लिए उस प्रोफेशन को छोड़ दिया, छोड़ दिया उसको, क्योंकि उन्हें अच्छा नहीं लगा ये, और उन्होंने प्रभु की राह पकड़ ली। उन्होंने बहुत प्रभु के गीत गाए, उनके बेटे ने भी गाए। तो हम सीखें कुछ लोगों से, हम एटीट्यूड में आकर ये ना कहें मैं कर रहा हूँ जो सही कर रहा हूँ। आखिर में एक बात आपको बता देता हूँ कि जब राजा दाऊद ने बतसेबा के साथ व्यभिचार किया था, तब वो भी यही सोच रहा था कि मैं तो राजा हूँ, मैं कुछ भी कर सकता हूँ। नहीं, परमेश्वर ने उसको बता दिया कि बेटा तू राजा है तो क्या हुआ, मैं राजाओं का राजा हूँ। परमेश्वर ने उससे माफ़ी मंगवाई, उसने पश्चाताप किया, तब परमेश्वर ने उसको क्षमा किया। तो पश्चाताप करें अगर आप गलत करने जा रहे हैं, प्रभु से माफ़ी मांगें और नया गीत परमेश्वर के लिए लिखें। हालेलुया। परमेश्वर आज के इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। प्रभु आप सबको आशीष दे और अपनी महिमा के लिए, अपने नाम के लिए आपको इस्तेमाल करे और एक अच्छा सच्चा आराधक बनाकर आपको खड़ा करे, ताकि आत्मा, सच्चाई, भक्ति, भय और आनंद भरी आराधना प्रभु के लिए हम सब मिलकर कर सकें। हालेलुया।